अगली खबर में बात करते हैं रीवा की जहां तिरस्तरिय पंचायती राज के चुनाव संपन हुए चार माह हो गए लेकिन अभी भी चुनावी रंजिस के चलते लोग एक दूसरे के खून के प्यासी हैं ताजा मामला देवेंदर नगर के ग्राम पंचयत राजापुर का है जहां पुरानी रंजिस के चलते सरपंच बेटू लाल के उपर परिवार के ही लोगों ने प्राण घातक हमला किया है खटना के जानकारी लगते ही आसपास के लोग पहुचे और बीच बचाओ किया घायल को उपचार के लिए स्थानी जिला अस्पिताल पहुचाया गया जहां हालत गनभीर होने पर चिकिसकों ने संजय गांधी अस्पिताल रीवा रेफर कर दिया है घायल सरपंच बेटूलाल ने बताये कि वे बाइक से पन्ना जानी की तयारी कर रहा था जैसे ही बबलू साकेद घर के पास पहुचा तभी लाठी डंडे से लोगों ने हमला कर दिया है आई आपको सुनाते हैं पेडित ने पूरे मामले को लेकर क्या जानकारी दी है से मैं आया हूं घर नहां दो करके अपन्ना जाने की त्यारी में था मोटर साइकल से था और जैसे घर से निकला थोड़ी दूर में बबलू के दरवाजी पर बबलू बंदर था संतकुमार और बेजे चोधरी दोनों जो है तो निटाथ मेरे उपर मारने लगे और इतने में मोटर साइकल खड़ी करके और खड़ा होने लगा इतने में सब्वी मेरे सरक्र मार दिया मैं गिर गया जबल चिल लाया वहां पर बीज बचा करने मेरे परिवार के बच्चे लोग आ गए और प्रमोदा आदवासी वहें दुकान रखे वो देखता रहा और यह जो है तो तीन दिनों से प्लानिंग में थे पर मैं समझ नहीं पाया कि मेरा तो कोई बात चीत भी बात किसी प्रकार का है यह नहीं और मुझे फिर पन्ना देवनगर अस्पताल से पन्ना रिफर किया गया, पन्ना से वहां से रिफर कर दिया गया है, पर यहां भरती नहीं कर रहे हैं, भाई, अगर मेरे रिफर जोग नहीं था, तो मुझे पन्ना महीं रखी रहती, जब यहां रीवा के लिए रिफर किया है, तो यहां मेरे को भरती नहीं की गया है और जब सरपंचो को यहाल है तो आम आदमियों को काम होगा इन विवाद क्या कारण था विवाद का कोई खास कारण नहीं है चुनावी कारण जरूर हो सकता है चुकि चुनाव में वो लोग भी लड़ रहे थे वो हार गए मैं बहुत बहुमत से जीता हूं और जो है तो मेरे पंचैत में जो आवादी के लिए जमीन प्रस्तावित है उस जमीन पर वो लोग आतिकरमण किये हैं और इस वाद को मैं इस डियम साहब के समक्छे रखा ताकि आप इसको खाली करवा दें पर वो खाली तो नही करवाई मेरे हामला है और करवा दिये